पुलाल मरांडी ने आज गुरुबार को पत्रकारों से बातचीत करते हुए हेमंद सोरेन सरकार पर गंभीर आरोप लगाए हैं, कहा कि जारखंड में आज कल सभी जगह सभी पर हमले हो रहे हैं, आम आदमी और महिलाएं सुरक्षित नहीं है, आम जनता डरी हुई है, जारख पत्रकार सरकार की खामियां को उजागर करते हैं, तो सरकार को ये बरदाश्ट नहीं होता है, जो गलत है। मीडिया वालों को मुख्य मंत्री हिमंद सोरेन से पूछना चाहिए। पत्रकार के सिदिक पैदाव से, तो आज राजी के वही हाला है। चलिए आप देखते होंगे लगातार राजी में, चोरी, ठकाईती, अत्या, आप अरण, और सरकार के विरोध में जो जो आवाज उठाते हैं, उनके उपर तो विशेश करते हैं। पत्रकार तो सरकार के खामियों को भी उजागर करते हैं, तो सरकार को यह पतास नहीं होता है, इतने कर रहे हैं। अच्छे, यह मंग जी जो मिसाइल लागु किया है, जो पारित किया है, तो वो लोलिपॉप्ट है या इस अपागे होना है। देखे, उसके साथ इन्होंने नियोजन निती को जोड़ा ही लिए। जब नियोजन को जोड़ा ही नहीं है, तो फिर उस अस्थानियता के क्या मतलब है। वो अचार तो नहीं नहीं पकाएंगे लोग। और हमने जब जारखंड बना था, तो हमने कहा था कि अस्थानिये के सासत नियोजन को भी एक साथ हम बनगे। अगर आप इस चैनल पे नहीं हैं, तो हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर करें। ताके आने वाली देश-विदेश की खबरें आपको मिलती रहें।